नमस्कार आपको स्वागाते सत्योधा मीडिया में और आपके साथ मैं हूसामिक शादिक्षत बॉलिवूड के सूपर स्टार हमेशा सुर्खियों में रहते हैं कभी अपने एक्टिंग को लेके तो कभी अपने फैशन को लेके और कभी कॉंट्रोवर्सी को लेके लेकिन सिर्फ बॉलिवुड के एक्टर ही नहीं कॉंट्रोवर्सीज में रहते हैं उनके वाइप भी कॉंट्रोवर्सी का शिकार होती रहती है हम आपको आज बताएंगे ऐसे कौन से टॉप फाइफ एक्टर्स की वाइप है जो कॉंट्रोवर्सीज का शिकार होती है देन शारुक खान का फैर देसी गल प्रियांका चोपड़ा से है तो फिर क्या था कौरी खान अपने फ्रेंज के साथ मिलकर देसी गल को बॉलिवुड से बैन कराने का फैसला ले लिया कौरी खान ने तो शारुक खान को डिवास तक देने की धमकी दे डाली थी और कहा था कि वो देसी गल के साथ अब काम नहीं करेंगे नमबर दू पर है मीरा राजपूत कपूर शाहिद कपूर की वाइफ है वैसे तो शादी से पहले उनका सिनेमा से कोई नाता नहीं था लेकिन शाहिद की वाइफ पनलिके बाद उनको सीधा वोक की मैगजीन में फीचर किया गया जिसके बाद तो माने कॉंचुवर्सी ने मीरा को अपनी चपेट में ले लिया था और फिर क्या था हर तरफ मीरा राजपूत कपूर को सिर्फ ट्रोल किया जा रहा था क्योंकि इतने बड़े मैगजीन में फीचर होने की वज़ा सिर्फ एत थी कि वो शाहित कपूर की वाइफ है नमबर थ्री पे है खिराडी कुमार के नाम से मश्हूर अक्षे कुमार अक्षे कुमार की पतनी ट्विंकल खरना वैसे तो राइटर और प्रोडूसर है लेकिन एक बार बहुत ही बड़ी कॉंट्रुवर्सी में फस गई थी 2009 में लेक में फैशन वी के दोरान अक्षे रैम वाग पर वाग करते करते ट्विंकल के पास आये थे और वो फस्ट रो में ही बैठी थी ट्विंकल ने अपनी जीन्स और अक्षे ने अपनी जीन्स उनसे अन बटन करने के लिए कहा ट्विंकल खरना ने जब ये किया तो कई लेगों को ये काफी वल्गर और चीप लगा और उनके खिलाफ एक केस फाइल किया गया ट्विंकल अरेस्ट हुई थी लेकिन हाला की बाद में बड़ा फाइन देकर बाहर भी आ गए थी नमबर फोर पर है किरन राओ आमिर खार और उनकी वाइफ पे खिलाब साल 2015 में एक F.I.R. फाइल किया गया था ये F.I.R. इसलिए फाइल किया गया था क्योंकि उन्हें इंडिया से बाहर शिफ्ट होना था और उन्होंने ये बात पब्लिक भी कही थी लेकिन आप सोच रहे होंगे कि इसमें बड़ी क्या बात है इंडिया से बाहर शिफ्ट होने के लिए F.I.R. थोनी दर्स की जाती है असल में उन्होंने कहा था कि उनको इंडिया में काफी डर लगता है और इंडिया काफी इंटॉलरेंस लोगों का देश है नमबर पांच पर हैं अपनी अद्दाओं से सब को घायल करने वाली और मुली बदनाम जैसे आइटम सॉंग को सुपर डूपर हिट करने वाली मलाइका रोडा खान ये अरबास खान की धर्म पतनी थी और अरजुन कपूर के साथ एक्स्ट्रमारिटल अफ़ेर के चलते हैडलाइन बनी हुई थी ऐसे खबरे थी कि ये अरजुन कपूर को डेट कर रही है और इसके साथ ही अरबास को उन्होंने पैसे के लिए छोड़ दिया है लेकिन बाद में उन्होंने कहा था कि उनका डेवास न्यूच्वर अंडरस्टैंडिंग है तो आपने देखा कैसे बॉलिवूट के अक्टर की वाइब कॉंट्रूवर्सी का शिकार हुई है हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपका फ्रेवरेट बॉलिवूड स्टार कौन सा है और साथ ही साथ हमको ये भी बताइएगा कि अगले किस टॉमपिक पे आपको वीडियो चाहिए हाँ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले सिनेमा, स्पोर्ट्स और पॉलिटिक से जुड़ी खबरों के लिए अब सत्योदै मीडिया के चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकान दबारना बिलकुल न भूले है